हेलो डियर स्टूडेंट तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है छत्तीसगढ़ कक्षा आठवीं विज्ञान परियोजना कार्य उत्तर। तो आज की इस वीडियो में हम आपको क्लास एट्थ विज्ञान यानी कि साइंस का जो आपका मिडलाइन आकलन का परियोजना कार्य मिला है, उसके आंसर बताएँगे। तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को लाइक भी करना है। तो देखिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम अपने चैनल पर सभी सब्जेक्ट के जो प्रोजेक्ट के आंसर हैं वो अपलोड कर चुके हैं। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप हमें कमेंट करके भी बताएँ कि आपको किस और सब्जेक्ट के जो परियोजना कार्य के उत्तर चाहिए। तो देखिए, मिडलाइन आकलन 2021 से 22 परियोजना कार्य कक्षा आठ, विषय है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। तो ये आपका पूरा दस नंबर का टेस्ट है, तो इसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हम आपको बताएंगे। तो देखिए, जो पहला प्रश्न है आपका, अपने घर के आसपास शाला, गांव, शहर को प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए अभियान चलाएं तथा समुदाय को जागरूक करने के लिए गतिविधियां एवं नारे बनाएं। तो देखिए, इसमें आपको क्या करना है कि अपने घर के आसपास जो है अभियान चलाना। तो देखिए, मैं आपको बताती हूँ कि आपको ये कैसे लिखना है। तो आप ये प्रोजेक्ट कार्य जो है किसी कलरफुल पेपर जैसे ए फोर साइज शीट होती है, प्लेन पर भी या फिर लाइनिंग वाली कॉपी पे भी बना सकते हैं। तो देखिए, आपको सबसे ऊपर लिखना है कक्षा आठवीं विज्ञान प्रयोजना कार्य। उसके बाद आपको क्वेश्चन उतार लेना है। तो क्वेश्चन था आपके अपने घर के आसपास शाला, गांव, शहर को प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए अभियान चलाएं। तो देखिए, और गतिविधियां भी बताएं कि समुदाय को आप कैसे जागरूक करोगे, उन्हें क्या-क्या बातें समझा के प्लास्टिक के प्रति जो है जागरूक करोगे। तो सबसे पहले इसमें आपको हेडिंग डाल लेनी है ब्लैक पेन से, गांव शहर को प्लास्टिक मुक्त करने का संकल्प। तो सबसे पहले अगर आपको ये अभियान चलाना है तो सबसे पहले आपको प्लास्टिक मुक्त जो आपका गांव या शहर है उसे प्लास्टिक मुक्त करने का संकल्प लेना होगा, ठीक है। तो आप ये वाली हेडिंग डाल देंगे ब्लैक पेन से। उसके अंदर आपको ब्लू पेन से लिखना है, जो मैंने इसमें लिखा हुआ है आपको यही लिखना है। जैसे कि अगर हम अपने गांव या शहर को प्लास्टिक मुक्त करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें ही संकल्प लेना होगा और समूची मानव जाति की रक्षा करनी होगी। इसके लिए हमें लोगों को जागरूक करना होगा तथा निम्नलिखित बिंदुओं को अभियान में उजागर करना होगा। यानी कि आपको अभी अपने अभियान में कौन-कौन सी बिंदुओं को उजागर करना है। तो देखिए, यहाँ पे बिंदु, यहाँ पे डॉट बना के पॉइंट लिखे हुए हैं, आपको ऐसे ही सेम पॉइंट अपने प्रयोजन कार्य उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं, ठीक है। तो जैसे कि कम से कम प्लास्टिक का उपयोग किया जाना ज़रूरी है। अगर आप प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करते हैं तो बेहतर होगा कि उसके बदले कपड़े या कागज़ के थैले का इस्तेमाल करें।
उसके बाद दूसरा पॉइंट आपको लिखना है, प्लास्टिक की प्लेट के अलावा मिट्टी या तांबे के बर्तन का इस्तेमाल किया जाए तो यह प्लास्टिक को दूर करने का अच्छा विकल्प होगा। नेक्स्ट, जब भी बाज़ार को सामान लेने जाए तो साथ में हमेशा बैग लेकर ही जाएँ। तो आप इन पॉइंटों को बता के अपने आसपास जो भी आपका शहर या गांव है वहाँ पे लोगों को जागरूक कर सकते हैं। तो ये सारी बातें आपको पहले क्वेश्चन में लिखनी है। उसके बाद प्लास्टिक को रिसाइकल किया जा सकता है, इसलिए हमें प्लास्टिक इधर उधर फेंकने के बजाय उसे पुनः प्रयोग यानी कि रिसाइकल के लिए दे देनी चाहिए। ऐसे करने से हम प्लास्टिक के प्रयोग को कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे तो हमने बताया कि जो समुदाय है उसको हम जागरूक करेंगे, ठीक है। अब उसके बाद देखिए अब आगे क्या लिखना है आपको, समुदाय को जागरूक करने के लिए गतिविधियाँ। गतिविधियाँ होती है मतलब कि एक्टिविटी, यानी कि जो भी आपके आसपास के लोग हैं आप उनको जागरूक करने के लिए क्या-क्या गतिविधियाँ करेंगे। तो देखिए पहला, अपने गांव को प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए हमें पॉलीथीन जागरूकता रैली निकालेंगे, जिससे सभी लोगों तक प्लास्टिक को लेकर जागरूकता फैलेगी। यानी कि आप पॉलीथीन जागरूकता रैली निकालेंगे कि पॉलीथीन का हमें जो उपयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दूसरा है, प्लास्टिक प्रदूषण को रोकने के लिए प्लास्टिक से बने उत्पादों को कम से कम इस्तेमाल करना होगा ताकि हमें प्लास्टिक से मुक्ति मिल सके। यानी कि जो भी जो भी इन्वायरमेंट पॉल्यूशन होता है, ठीक है, प्लास्टिक की वजह से, तो प्लास्टिक का जो है उपयोग कम करके आप उसको ख़त्म कर सकते हैं। उसके बाद तीसरा पॉइंट आ जाता है, प्लास्टिक की वस्तुओं पर प्रतिबंध लगाकर हम आसानी से इसके उपयोग को कम कर सकते हैं, यानी कि प्लास्टिक की वस्तुओं पर बैन लगाकर। उसके बाद अगला, बाहर से ऑनलाइन खाना ऑर्डर ना करें क्योंकि वह खाना हमेशा प्लास्टिक में पैक होकर आता है। तो ये सारे जो पॉइंट है आपको अपने ये इसी परियोजना कार्य में लिखना है। उसके बाद उसमें कहा गया था कि गतिविधियों के साथ साथ नारे बनाएं और नारों को भी आपको बताना है कि समुदायों को जागरूक करने के लिए नारे कौन-कौन से नारे का आप प्रयोग करेंगे अपने जो अभियान में। तो देखिए यहाँ पे हमने इसी टॉपिक के ऊपर नारे बना दिए, जैसे पहला, प्लास्टिक हटाएं जीवन बचाएं धरती को स्वच्छ बनाएं। दूसरा है, सबको मिलकर प्लास्टिक हटाना है, पर्यावरण को सुरक्षित बनाना है। तो ये नारे हैं और देख लेते हैं यहाँ पे। तीसरा है, आओ मिलकर ले ये प्रण नहीं करेंगे प्लास्टिक प्रयोग। चौथा है, प्लास्टिक के उपयोग को हटाना है, अपने गांव को प्लास्टिक मुक्त बनाना है। पांचवा है, प्लास्टिक हटाओ मानव जीवन बचाओ। तो ये सभी नारे थे, सारी गतिविधियां हमने इस वीडियो में आपको बताई है। तो ये पहले क्वेश्चन का आंसर था आपका, जो क्लास एट का साइंस का प्रयोजना कार्य आपको मिला है। तो हमने पहले क्वेश्चन का उत्तर जो आपको बता दिया है। अगर आपको और जो क्वेश्चन नंबर सेकंड या थर्ड का आंसर चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बताएं, हम आपको उसका भी सॉल्यूशन दे देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर, क्योंकि दो जो क्वेश्चन आपके दो रह गए हैं उनके आंसर भी हम जल्दी ही लेकर आएंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि सभी का प्रोजेक्ट वर्क टाइम पे हो।
सभी सब्जेक्ट के जो प्रोजेक्ट के जो आंसर है उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ में PDF का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thanks for watching.